गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to my channel. बेटा आज हम करेंगे Class 6 की मैथ्स की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 26, जो कि आपकी डेट 24 दिसंबर की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा डेसिमल चल रहा था, हमने लास्ट वर्कशीट में एडिशन ऑफ डेसिमल करना सीखा था। आज हम subtraction of number with decimal करना सीखेंगे। बहुत ईजी है, जैसे सिंपल हमने एडिशन सीखा वैसे ही सब्ट्रैक्शन है। Hari and Heena <clears throat> went to the market to purchase a gift. Hari purchase the gift with discount. Hari ने एक गिफ्ट खरीदा जो 9.89 डिस्काउंट पे था, और हिना ने जो गिफ्ट खरीदा उसका डिस्काउंट 10 रुपीज़ था। Who get more discount और बाय how much, किसको ज़्यादा मिला? तो भाई अलग ही दिख रहा है, ये 10 रुपये का डिस्काउंट है तो ये ज़्यादा मिला है। और कितना, तो हम 10.99 में से 9.89 को माइनस करेंगे। डेसिमल के नीचे डेसिमल आना है, बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। उसके बाद ये आपको पता ही है डेसिमल के बाद टेंथ होता है और हंड्रेड होता है, ये टेबल में बना रखा है। तो जब आप माइनस करेंगे तो सिंपल आपका आंसर आ जाएगा। सब्ट्रैक्ट करने के लिए क्या रूल फॉलो करना है, write down the two numbers one under the other with the decimal point line up, put in zero so the number have the same length, then subtract as usual. यानी कि देखिए यहाँ पे फॉर एग्जांपल 15.45 में से आपको माइनस करना है 11.2। अब यहाँ जब आप माइनस करेंगे तो यहाँ दो डिजिट है डेसिमल के बाद यहाँ एक डिजिट है, तो आप एक ज़ीरो लगा लेंगे ताकि आपको दो दो डिजिट मिले। डेसिमल के बाद जो है सेम डिजिट हो, तो यहाँ वही किया इन्होंने, देखिए ज़ीरो लगा दिया और माइनस कर दिया तो आंसर आपका आ गया। चलिए अब हम क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको सब्ट्रैक्ट करना है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ ए का आंसर। आपको सब्ट्रैक्ट करना है 30.8 में से 17.35। अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ एक ज़ीरो लगानी पड़ेगी, ठीक है। जब आप ज़ीरो लगाओगे माइनस करोगे, 10 में से 5 गया 5, यहाँ 7 है, 7 में से 3 गया 4, यहाँ 10 में से 7 गया 3 और यहाँ आपका 2 है 1, तो ये आपका आंसर आ जाएगा ए का। बी में आपको क्या करना है, बी है आपका 52 पॉइंट, एक सेकेंड इसको क्लियर लिखती हूँ, 52.97 में से आपको माइनस करना है 11.7, यहाँ हम ज़ीरो लिख लेंगे, ठीक है। तो माइनस कीजिए 72.14, ये आपका आंसर आ जाएगा बी का, ठीक है। चलिए अब हम सी करते हैं। सी में आपको माइनस करना है 201.99 में से माइनस करना है आपको 22.29, तो यहाँ आप ज़ीरो लिख लीजिए, माइनस कर लेते हैं, ये आपका सी है। 9 में से 9 गया 0, 9 में से 2 गया 7, 1 में से 1 गया 0, 10 में से 2 गया 8 और यहाँ आपका बचा 1, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। डी करते हैं। डी में क्या है, इसमें से इसको माइनस करना है, सीधा ही लिखा हुआ है 18.5 में से माइनस करना है 9.84 को, तो यहाँ कुछ नहीं है तो हम ज़ीरो लगा लेंगे, माइनस करेंगे। यहाँ एक कैरी किया, बोरो किया, मतलब 10 में से 4 गया 6 और यहाँ 4 बचा 4, इधर से एक बोरी बोरो किया, 14 में से 8 किया 6, ठीक है। तो फिर ये आपका आंसर आ जाएगा और यहाँ कितना बचेगा, 17 में से 9 गया 8, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं।
टू में क्या है, John bought five point five kilogram sugar. तो आप सबसे पहले लाइन यही लिखेंगे, जॉन बॉट शुगर, शुगर कितनी लाया वो, फाइव पॉइंट फाइव के जी। और क्या लेकर आया वो, आ, इसने स्पेंड कर दी, तो ही स्पेंड शुगर, कितनी शुगर उसने खर्च कर दी मिठाई बनाने में, फोर पॉइंट फाइव के जी। ठीक है, ये दोनों लाइन लिखेंगे। इसके बाद आप लिखेंगे how much sugar was left behind, कितनी शुगर रह गई। ठीक है, तो आप लिखेंगे sugar left is equal to, आप माइनस करके दिखा देंगे, five point five minus four point five K G आप साथ में लिखेंगे, यूनिट ज़रूर लिखनी है। जब आप माइनस करेंगे, फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से फोर गया वन, तो वन के जी उसके पास शुगर बच गई। ठीक है, तो यहाँ आपका ये answer number question number two भी हो गया। यहाँ आपकी वर्कशीट ख़त्म होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.